Hello friends, welcome you all. आज मैं आपके लिए जो वीडियो लेकर आ रहा हूँ, देखिए बात करने वाले हैं दो STOCKS की। इन दो STOCKS को देखिए और सबसे इंपॉर्टेंट बात, समझो अपना गोल। मैं आपको क्यों कह रहा हूं ये इंपॉर्टेंट बात, समझो अपना गोल, क्योंकि जिस बेसिस पे आप सोचिए दस लोग हो, दस लोगों की थिंकिंग एक पर्टिकुलर स्टॉक में अलग-अलग हो सकती है। कोई उसमें शॉर्ट टर्म कुछ दिन के लिए इन्वेस्ट करके पैसा कमाना चाहता है, तो कोई उसमें लॉन्ग टर्म व्यू से पैसा कमाना चाहता है, कोई कुछ हफ्ते तो कोई कुछ महीने के, के इन्वेस्टमेंट के लिए। तो सोचिए सबका अलग-अलग गोल है, सबका अलग-अलग उस गोल के बेसिस पे एक्शंस होंगे और उसी गोल के बेसिस पे रिस्क डिफाइन होगा। अब आपको यार कैसी बात करते हो, यही इंपॉर्टेंट है। आपका गोल क्या है उसको समझना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। दो STOCKS के माध्यम से समझेंगे। और आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को प्रेस कर ले, जिससे आपको नोटिफिकेशन आती रहेगी। प्राइस एक्शन सीखने के लिए आप ज्वाइन कर सकते हो मेंबरशिप ज्वाइन बटन पर क्लिक करके। MIRZA INTERNATIONAL LIMITED तेरह सौ करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन, इसके बारे में बात करेंगे। और ये स्टॉक मैं आपके सामने क्यों लेके आया हूं इसको समझिए। ये स्टॉक का कारण है आपके सामने लेके आने का। देखिए एक राजेश कुमार जी का कमेंट आया था हिंदुस्तान फूड के बारे में, और एक ये देखिए प्रदीप कुमार जी मिंटा MIRZA INTERNATIONAL के बारे में और DEEPAK NITRATE के बारे में। तो जरा समझते हैं, दो STOCKS को देखते हैं, तीन STOCKS को देखते हैं, तीनों को ही देख लेंगे। और आपको भी अगर कोई स्टॉक समझ में नहीं आ रहा है, आप भी उसके बारे में जानना चाहते हो और थोड़ा सा एनालाइज हमारे थ्रू करवाना चाहते हो, तो फिर आप कमेंट के थ्रू आप यहाँ पे पोस्ट कर सकते हो कमेंट को और उसको समझिए। लेकिन मैं आपको जो भी वीडियोज आपके लिए क्रिएट करता हूँ तो उनको ना लर्निंग पर्सपेक्टिव से समझिए। उनको मैं आपको ये कहूँगा कि कभी भी हो टिप या रिकमेंडेशन ना समझे, क्योंकि अगर आप टिप या रिकमेंडेशन लेके उनको चलोगे तो को आप एक पर्टिकुलर स्टॉक तक सीमित रह जाओगे। लेकिन जब आप उसको लर्निंग पर्सपेक्टिव से लेके चलोगे तो आप एक, मैं कहूँगा एक स्टॉक नहीं बल्कि अपने हिसाब से STOCKS को आइडेंटिफाई करोगे कब उसमें एंट्री करना है। अब MIRZA INTERNATIONAL की बात लगा लेते हैं। देखिए MIRZA INTERNATIONAL को अगर मैं देखूं, ये मंथली चार्ट इसका है, तो आप जरा सोचिए मंथली चार्ट वाइज का क्या इंपॉर्टेंट एरिया था। ये जो मंथली इंपल्स बनी थी, ये करेक्शन इंपॉर्टेंट था कि नहीं था? तीन महीने ये होल्ड हुआ, लो वॉल्यूम की करेक्शन थी। फिर पिछले दो महीने में लगातार तेजी आई है। अब इस तेजी में अगर आपको सवार होना है तो मैंने आपको हमेशा कहा है understand fractal nature of market. जैसा कि ये इंपल्स है मंथली का, ये भाग रहा है, तो भागते भागते इन बिटवीन आपको छोटे टाइम फ्रेम पे, चाहे वीकली में डेली में, कहीं ना कहीं आपको ये करेक्शन देगा। तो आपको हमेशा भागते हुए में जब आपको छोटे टाइम फ्रेम में करेक्शन मिलेगी तो वो आपके लिए एक मैनेज्ड रिस्क अपॉर्चुनिटी होती है। क्या? Managed risk opportunity, M R O. देखिए क्योंकि यहाँ पे आप रिस्क को मैनेज कर सकते हो, तो इसलिए हम इसको क्या कहेंगे, मैनेज्ड रिस्क अपॉर्चुनिटी। तो समझिए इस पार्ट को, मैनेज्ड रिस्क अपॉर्चुनिटी हमेशा ध्यान दें, क्योंकि रिस्क को मैनेज करना आपकी सबसे पहली प्रायोरिटी है।
क्या अभी आपको अपॉर्चुनिटी छोटे टाइम फ्रेम पे दिख रही है? क्योंकि हम यहाँ पे जो कमेंट आया उसके माध्यम से ही ये स्टॉक हमने यहाँ पे चूज किया है। ये देखिए वीकली टाइम फ्रेम पे हम आए, क्योंकि मूव जो स्टार्ट हुआ वो बुलिश क्रॉस, उसके बाद एक टाइट कंसोलिडेशन कई हफ्तों की, और इस एरिया में धीरे धीरे हायर लो का फॉर्मेशन, देखिए रैली और तीन वीक का ये लो वॉल्यूम का करेक्शन और धमाका। और कहीं ना कहीं मुझे लगता है कि जो परफेक्ट लॉन्ग टर्म पर्सपेक्टिव का जो ब्रेकआउट के लेवल का आप कहोगे ये 64 का ये एरिया था with a stop loss of 60, 68 के अराउंड का। आपको क्या वाह क्या बात ही। और उसके बाद फिर रैली आई और एक दो हफ्ते का एक टाइट कंसोलिडेशन यहाँ पे देखने को मिला, जो कि मूविंग एवरेज वीकली से दूर था, but daily time frame wise आप इसको अपॉर्चुनिटी को देख सकते हो। फिर से रैली आई है। अब आप सोचोगे आप इस लेवल पे खरीदने की जा सोचोगे 108 के लेवल पे, तो आप जरा ये सोचिए कि आप कहाँ पे स्टॉप लॉस को मैनेज करोगे। अब मैं डेली टाइम फ्रेम पे आता हूँ, क्योंकि मुझे सबसे अच्छी चीज़ जो पता है क्या लगती है, जब कोई भी, कोई भी कभी भी कहीं से भी प्राइस आसमान पे पहुंचे, ये सुपर मोमेंटम एरिया में चले जाए, उसके बाद ये सुपर मोमेंटम के अराउंड जो सपोर्ट मिलता है ना, ये बहुत ही खतरनाक मुझे लगता है। जैसे कि यहाँ पे मिला, देखिए गया ऊपर, डाउन आया, ये देखिए ये एरिया हायर लो का फॉर्मेशन, ये 90 के अराउंड भी आप इस तरीके का स्टॉप लॉस लगा के बढ़िया रैली। बट आप देखिए मूविंग एवरेज वीकली में दूर, डेली में दूर, ये लो वॉल्यूम का कंसोलिडेशन था, पूरा का पूरा लो वॉल्यूम का कंसोलिडेशन था। इंपॉर्टेंट था कि नहीं था? हमेशा याद रखें, इंपल्स बनी है, करेक्शन आया है, या ये छोटा कंसोलिडेशन भी हो सकता है ये करेक्शन, तो ये लो वॉल्यूम में होना चाहिए in comparison to this part. आप कहोगे यार वाह ये तो बहुत ही अच्छी बात है। तो यहां से अब अगर आप कहोगे कि नहीं मुझे ये खरीदना है, अगर आपको खरीदना है तो just wait for the next correction. Running में खरीद के फिर आपको फायदा नहीं होगा, क्योंकि ये छोटा स्टॉक है। अब ये भी नहीं कह सकते MIRZA INTERNATIONAL में कि आप आवरली और 15 मिनट के बेसिस पे जाइए। देखिए आवरली 15 मिनट और 5 मिनट के बेसिस पे अगर आपको जाना है तो फिर आप फ्यूचर एंड ऑप्शन के STOCKS में पिक कीजिए। वो कैश वाले नहीं, कैश वाले जो इंपॉर्टेंट STOCKS होते हैं उनको मंथली, वीकली, डेली, ये बहुत बढ़िया टाइम फ्रेम होता है उनके लिए। ये समझ जरूर गए होंगे आप। अब आपको मैं फिर से रिपीट करके दिखाता हूँ। देखिए ये कंसोलिडेशन देखिए MACD सेंटर लाइन से ऊपर थी, जैसे मैंने आपको कहा 63 64 का लेवल ये बहुत इंपॉर्टेंट था with the stop loss of this, ये लेवल इंपॉर्टेंट था, बट अभी ये काफ़ी दूर जा चुका है। तो मेरे हिसाब से अगर मैं कहूँगा, मैं अब इसको अभी फिलहाल अगर मैं कैश ट्रेड्स को मैं generally moving average near to the 20-50 area monthly पे देखता हूं, या फिर करेक्शन अगर डेली पे भी देख रहा हूं तो इन एरियाज में 20 EMA के अराउंड में करेक्शन रिजॉल्व हो रही हो तभी, अदरवाइज अब निकल गया तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अगर पुल बैक आएगा या छोटी करेक्शन बाद में आएगी, that will be a different opportunity for me. समझ रहे हो इस पार्ट को? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप खुद देखिए, आप खुद देखिए यहाँ कहाँ दूर जा चुका है। इसका ये मतलब नहीं है अब और नहीं भाग सकता, भाग सकता है, बट एक फ्रेश एंट्री के लिए, एक फ्रेश एंट्री के लिए जो है रिस्क मैनेज करने के लिए मेरे पास कुछ है ही नहीं। ऐसा तो है नहीं मैं 108 पे एंट्री करके यहाँ पे 80 का रिस्क स्टॉप लॉस लगाऊंगा, ऐसा तो है नहीं। तो यही चीज़ इंपॉर्टेंट है कि भाई जब आपके पास, मैं ये कहूँगा मैनेज रिस्क अपॉर्चुनिटी MRO नहीं है, तो फिर उसको आप क्लियरली अवॉइड कर सकते हो। देखिए मूविंग एवरेज से दूरी, अब ये यहाँ से आप भाग गया, 500 भाग गया, कल को आप कहोगे नहीं ये तो भाग गया, बट आप खुद सोचिए कि हाँ यहाँ पे कहाँ पे किस तरीके से, क्योंकि हम जब भी आपको देखते हैं कि भाई कोई नहीं मंथली टाइम फ्रेम पे अगर हम भाग रहे हैं तो हमें अपॉर्चुनिटी कहाँ से मिलेगी, जैसे वीकली की एक छोटी सी करेक्शन यहाँ पे बनी, यहाँ पे आपका स्टॉप लॉस है, आपका एंट्री एरिया सवार आप हो गए, ठीक है। अब वीकली पे आप अगर देखोगे तो वीकली पे ये स्टार्ट हुआ है, देखिए ये पूरी की पूरी ये रैली थी। अब ये वीकली पे जो रैली बनी है तो डेली पे कहीं ना कहीं करेक्शन देगा, ये करेक्शन देगा तभी अपॉर्चुनिटी एंट्री करेंगे, नहीं तो छोड़ेंगे। अब बात करते हैं हिंदुस्तान फूड्स की। हिंदुस्तान फूड्स आप खुद देखिए, बहुत ही बढ़िया रैली आई, बहुत ही बढ़िया, दो छोटी छोटी करेक्शन इसने दी, देखी नहीं दी, देखिए रिजॉल्व हुई, एंट्री एरिया धमाका। लेकिन उसके बाद जब इतनी बड़ी रैली आई कि 400 से शेयर 2400 पहुंच गया, अब 400 से 2400 पहुंच गया तो उसी हिसाब से बड़ी करेक्शन अभी चल रही है, करेक्शन इन प्रोग्रेस है। दो तीन बार कोशिश जरूर की भागने की, लेकिन भागा नहीं। ये देखिए करेक्शन इन प्रोग्रेस है और ये इंपॉर्टेंट एक double bottom kind of scenario इसने बनाया है, देखिए। लेकिन डबल बॉटम तो बना दिया बट कंफर्मेशन नहीं मिला वापसी का। अभी हम प्राइस में डेली पे भी 200 एसएमए से नीचे हैं, जो कि मतलब ऐसा जरूरी नहीं कि ये ऊपर नहीं जा सकता, जा सकता है, बट आपको मोमेंटम चाहिए, आपको हाई प्रोबेबिलिटी चाहिए। अभी हम हाई प्रोबेबिलिटी एरिया में नहीं है और आपको क्लियर कट पता है कि हाई प्रोबेबिलिटी कब आएगी, जब एटलीस्ट हमारा ये टाइम फ्रेम ऊपर जाएगा या हमारी हाई प्रोबेबिलिटी बन गई, तो तब तक आप इंतजार कर सकते हो, क्योंकि हमको लो रिस्क, हाई प्रोबेबिलिटी और हाई मोमेंटम चाहिए। और फिलहाल आपको मैं बिल्कुल आप सपोर्ट्स पे या आप कहोगे रेजिस्टेंसेस पे सेल कर दो, तो वो तो भी एक टॉप्स और बॉटम आइडेंटिफिकेशन की बात होगी। आपको नहीं मेरे को, मुझे तो टॉप मिल गया, मुझे तो बॉटम मिल गया। हाँ, अगर आपको और थोड़ा सा अग्रेसिव होना है तो आप क्या करोगे, इन्हीं चीज़ों को आप और छोटे टाइम फ्रेम पे जाके, यानी कि ऑल्दो ये स्मॉल कैप के स्टॉक है, स्मॉल कैप के स्टॉक में मंथली, वीकली, डेली बढ़िया टाइम फ्रेम होते हैं ये तीनों के हिसाब से, इन तीनों का कॉम्बिनेशन बढ़िया होता है। बट और छोटे में जाओगे, जैसे आवरली 15 मिनट में जाओगे तो उनकी अपनी साइकिल्स होती है, वो बहुत जल्दी बहुत जल्दी वापसी भी कर सकती है, तो आपको उसी हिसाब से सोचना पड़ेगा। अब एक कमेंट और था DEEPAK NITRATE के ऊपर, जरा उसको भी कवर करते हैं। देखिए DEEPAK NITRATE, दीपक एनटीआर को देखते हैं जरा। ये देखिए दीपक एनटीआर, देख रहे हो आप कितनी बड़ी ये करेक्शन आई। और करेक्शन मैं अभी भी मैं फिर से रिपीट करूंगा कि भाई जैसे करेक्शन ये आई है, क्योंकि आसमान पे पहुंचेगा तो डेफिनेटली करेक्शन तो चाहिए, प्रॉफिट बुकिंग तो चाहिए ही चाहिए। आप ये देखिए ना, ये देखिए पार्ट को, आई थिंक इसका वीडियो हमने कुछ दिन पहले भी इसका क्रिएट किया था। देखिए पार्ट को करेक्शन आई है, अब हम कहाँ पहुंच गए करेक्शन आते आते, हम डेली पे बिल्कुल बियरिश जोन में जा चुके हैं। तो एटलीस्ट मैं अगर मुझे इसमें एंट्री करनी हो तो मैं इंतजार करूंगा हम वापस मोमेंटम में आए, जहां पे हमको लो प्रोबेबिलिटी हाई मोमेंटम, लो मैं कहूंगा risk, low risk high probability, देखिए ठीक है, प्रोबेबिलिटी बढ़िया होनी चाहिए और रिस्क कम होना चाहिए। और फिलहाल अभी हम क्या है, फॉल देख रहे हो इस पार्ट को, तो एटलीस्ट हमारी चीज़ें यहाँ पे बदलें, हम थोड़ा पॉजिटिव आए, तभी जाके कंफर्मेशन और कॉन्फिडेंस वाली एंट्री हमें मिलेगी। ठीक है, ऐसा नहीं कि भाई किसी कोई भी शेयर आपने उठा लिया खरीद लो, कोई नहीं बाई कर लो, बाय ऑन डिप्स कर लो। थोड़ा सा मतलब एक पॉजिटिविटी आपको खुद लगे कि हाँ अब चीज़ें बदल रही हैं, मोमेंटम बन रहा है और साथ के साथ प्रोबेबिलिटी बढ़ रही है और रिस्क जो है वो कम हो रहा है। ये तीन इंपॉर्टेंट पार्ट है। तो इसीलिए मैं आपको हमेशा कहता हूँ कि भैया आपका जो है एटलीस्ट कैश STOCKS में आपका डेली टाइम फ्रेम वापस पॉजिटिव एरिया में आ जाए तो बढ़िया मजा आ जाता है। और फिलहाल वाइंड अप करता हूँ इस वीडियो को। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो शेयर जरूर कीजिए, लाइक कीजिए, प्राइस एक्शन सीखते रहिए, प्रैक्टिस करते रहिए एंड साथ के साथ आप भी अपने STOCKS को शेयर कर सकते हो। साथ में मैं ये कहूँगा कि अपनी एनालिसिस जरूर शेयर करें ताकि हम आपके यहाँ पे व्यू पॉइंट को भी समझ पाए हैं और जो वीडियोस क्रिएट करेंगे उस व्यू पॉइंट को भी इंक्लूड करने की कोशिश करें। Thank you, thank you for watching the video.